अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर। अपनी हिंदी सुधारें।
केसर और केसरी। जिस तरह बैंगन से बैंगनी रंग और गुलाब से गुलाबी रंग बनता है, उसी तरह केसर से केसरी रंग नहीं बनता बनता है केसरिया रंग। कोशों में केसर के खींच तान वाले अर्थ मौलसिरी, पुन्नाग और नाग केसर मिलते हैं। इन सब में समानता ये है कि एक तो ये पेड़ सदाबहार हैं, दूसरे इनके फूल सुगंधित होते हैं। मौलसिरी की लकड़ी अंदर से लाल और चिकनी फर्नीचर बनाने के योग्य होती है। पुन्नाग की लकड़ी रेल की पटरी आदि बनाने के काम आती है और नाग केसर सफ़ेद फूलों और बहुत कड़ी लकड़ी वाला पेड़ होता है। केसर का एक अर्थ कुमकुम भी लिखा मिलता है, पर कुमकुम का अर्थ रोली भी है। केसर का अर्थ हींग भी दिया है। हद हो गई। जिस किसी चीज़ में तीव्र गंध हुई, वही केसर हो गई। नकली केसर से बचिए। असली केसर इन सबसे भिन्न है। उसका सही मतलब है अरबी में ज़ाफ़रान और अंग्रेज़ी में सैफरन। वो ठंडे प्रदेशों में होने वाले एक छोटे से पौधे के फूलों के बीच में स्थित स्थायी सुगंध से युक्त बालों जैसे रेशे के रूप में होती है। ये रेशे पीलापन लिए हुए लाल रंग के होते हैं। अब केसरी का रंग रूप देखिए। यूँ तो वो नींबू और गलगल भी हैं। अधिक प्रचलन में वो श्रेष्ठ और वर्ग प्रमुख हैं। नरकेसरी और पंजाब केसरी शब्द आपने अवश्य सुने होंगे। उधर हनुमान के पिता का नाम भी केसरी था, यानी हनुमान जी केसरी लाल थे। केसरी के और ज़्यादा जाने पहचाने अर्थ सिंह और घोड़ा हैं। इन दोनों के लिए ये शब्द केहरी रूप में मिलता है। यहाँ केसरी और केसर एक दूसरे के बहुत निकट आ जाते हैं, क्योंकि केसर का अर्थ सिंह और घोड़े की गर्दन के बाल यानी अयाल भी हैं।
आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति।